अग्सर आपने देखा होगा कि जब भी आप पहली बार अपने बच्चे का दाखिला स्कूल के अंदर करवाते हैं तो बच्चा और माबाप दोनों ही काफी ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं स्कूल के पहले दिन को लेकर अगर आपने पहले से ही अपने बच्चे को साली सिक्षर दी हुई है कि स्कूल के अंदर किस तरीके से जाना है स्कूल जाना कितना जरूरी होता है, स्कूल के अंदर क्या-क्या सीखने को मिलता है तो आपका बच्चा काफी ज्यादा excited रहेगा लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आपने अपने बच्चे को कुछ भी नहीं बताया हुआ है तो उसके मन के अंदर एक डर सा बैठ जाएगा कि आखिर काल में किस जगा आ गया बार-बार टीचर्स का पूछना, बार-बार बाहर जाना, अंदर आना क्लास के अंदर टीचर्स का बदलते रहना ये सारी चीज़े बच्चा एकदम से एड़्जस्ट नहीं कर पाता है जिसकी वज़े से वो काफी ज्यादा डर जाता है इसे लिए जब भी आपके बच्चे के स्कूल का पहला दिन हो तो आपको कुछ स्पेशल टिप्स रखने की जरुरत है जैसे की अपने बच्चों के स्कूल बैक के अंदर उन सारी चीज़ों के कम से कम मातरा रखे जिसमें उसकी सारी जरूरत की चीज़े भी हो और वो भार उठा कर भी स्कूल के अंदर ना जाए एक अच्छे से बैक के अंदर उसकी जरूरत की किताबे लंच बॉक्स, पैंसिल बॉक्स और वाटर बॉटल इन चाला चीजों को अच्छे तरीके से लग दीजे अपने बच्चे को एक ऐसा लंच बॉक्स दीजे जो कि ज्यादा फैंसी नहो बस खोलने और बंद करने में आसान हो क्योंकि छोटे बच्चे ज्यादा कॉप्लिकेटिड चीजों को हैंडल नहीं कर पाते हैं और लंच के टाइम पर जब भी उन्हें भूक लगेगी तो वो ये नहीं देखते हैं कि उनका लंच बॉक्स कितना सुन्दर है या पिर नहीं उन्हें केवल खाने से मतलब होता है इसलिए लंच बॉक्स और वाटर बॉटल दोनों को ही इस तरीके से दीजे जो बच्चे को खोलने और बंद करने में आसानी हो तीसरी बात बच्चों के पैंसिल बॉक्स को अच्छे तरीके से सजा कर दीजे क्योंकि ऐसा करने से बच्चे को काफी ज्यादा इंटरस्ट आता है पढ़ाई करने में बॉक्स वग्यरा को अच्छे तरीके से असेंबल करके दीजे बच्चों की पूरे यूनिफॉर्म को अच्छे तरीके से आयन करते के दीजे ताकि जब भी वो पहली बार क्लास के अंदर एंटर करे तो टीचर भी उसकी तारीफ करे और उसका मनोबल थोड़ा सा बढ़ जाए सो दोस्तो अगर आपने अपने बच्चे के स्कूल के पहले दिन को अच्छे तरीके से प्रिपैर नहीं किया है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं वेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटिट वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजिए